जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल रोजगार अपडेट ऑफिशियल में। इस वीडियो में बात करने वाले हैं सीआरपीएफ टेक्निकल ट्रेड्समैन के रिजल्ट को लेकर। बहुत सारे कैंडिडेट इंतजार कर रहे हैं और इसका रिजल्ट बहुत ही डिले हो रहा है। तो इसके रिजल्ट को लेकर एक बड़ी अपडेट जो कि अब मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं और साथ ही साथ आपके कट ऑफ की जानकारी भी देने वाला हूं, क्योंकि कट ऑफ को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट कमेंट कर रहे थे तो उसका रिप्लाई इसी वीडियो में आपको मिलने वाला। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं बिना देरी किए हुए। और एक सबसे बड़ी और एक इम्पोर्टेंट खबर जो डिपार्टमेंट की तरफ से मिलनी है मिली है कि वो यही है कि, और बहुत सारे लोग भी कह रहे हैं कि सर इसका क्या फिजिकल और ट्रेड टेस्ट और डीवी और मेडिकल सब एक साथ में होने वाला है। तो जी हाँ, जो अपडेट निकल के आई है और एक इम्पोर्टेंट खबर ये भी है कि आपका जो है एक ही दिन आपको सेंटर बुलाया जाएगा, उस दिन आपका फिजिकल यानी कि फिजिकल में जितना भी आपकी रनिंग है, हाइट वेस्ट चेस्ट और उसके साथ ही आपका ट्रेड टेस्ट लिया जाएगा और उसी दिन आपको जो है मेडिकल पूरे मेडिकल का पूरा पूरा प्रोसेस किया जाएगा और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा। तो एक ही दिन में आपका सारा का सारा जो है प्रोसेस कंप्लीट कराने की डिपार्टमेंट का डिपार्टमेंट की तरफ से ऐसा अपडेट निकल के आया है। और भले ही आपको एक से या एक या दिन या फिर दो दिन लग जाए, लेकिन आपको दो दिन में ही मतलब एक साथ ही आपका जो है सारा कुछ लिया जाएगा और लिया जा सकता है। और इसमें एक इम्पोर्टेंट फैक्टर ये भी है कि एस एस सी ई डी का एग्ज़ाम जो है बाईस फरवरी से होने वाला है। तो सीआरपीएफ जो अपनी पर्सनल उनका जो वैकेंसी है जैसे पैरामेडिकल स्टाफ, एस सी एम और ट्रेड्समैन का, ये सारी भर्तियों का जो है प्रोसेस पहले ही इन कंप्लीट कराने का डिपार्टमेंट ट्राई करेगा और जल्दी जल्दी आपका जो है जो प्रोसेस नेक्स्ट स्टेज बचा है उसे जल्दी ही कंप्लीट कराएगा और रिजल्ट उनकी तरफ से अब बहुत ज़्यादा डिले नहीं हो सकता है और उनको रिजल्ट यहाँ पे जारी करना ही पड़ेगा और बहुत ही जल्दी आपका जो है रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। और आप सभी सबसे पहले रिजल्ट के बारे में बात कर लें तो रिजल्ट के लिए अभी आप एक डेट नोट कर लीजिए और उससे ज़्यादा जो है डिपार्टमेंट की तरफ से बहुत ज़्यादा ज़्यादा डिले नहीं होगा। और एक आप एक डेट नोट कीजिए, आपका जो है पंद्रह पंद्रह दिसंबर के पहले पहले आपका जो है रिजल्ट आपको हंड्रेड परसेंट आपको देखने को मिलेगा और इससे बहुत ही ज़्यादा इससे डिले हो ही नहीं सकता है। पंद्रह तारीख से पहले पहले आपका रिजल्ट देखने को मिल जाए और जब भी रिजल्ट की जो भी इंफॉर्मेशन आती है और तुरंत आपको इसी चैनल पर प्रोवाइड कराया जाएगा। तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि तुरंत ही आपको आ, कोई भी अपडेट आती है सीआरपीएफ ट्रेडमैन की तरफ से तो आपको तुरंत प्रोवाइड कराया जाए। तो ये हो गया आपके रिजल्ट को लेकर। और जो खबरें निकल के आ रही हैं कि फिजिकल मेडिकल और सभी एक साथ में होने वाला, ऐसा हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, क्योंकि डिपार्टमेंट की तरफ से ऑफिशियल कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। आ, केवल अगर हम इसके लिए आ, जो जानकारी इकट्ठा कर रहे हैं, अगर ये हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाता है तब हम आपको वीडियो बनाकर इसके बारे में जानकारी देंगे।
और बात करें यहाँ पे आपके safe score के बारे में, तो safe score बता पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि आपका जो है ये जो C R P F tradesman की वैकेंसी है वो स्टेट वाइज है और इसके लिए अगर एवरेज मान के चलें तो सेवेंटी फाइव अगर आपका प्लस है तो ही आपको आगे के लिए सोचना है, नहीं तो फिर उससे कम कोई उम्मीद नहीं की जा सकती है। और अगर सेवेंटी फाइव प्लस है और तो ये एक एवरेज मान के चलिए, इसके लिए अगर सेवेंटी फाइव प्लस है तो आपको नेक्स्ट स्टेज के लिए वहाँ पर बुलाया जा सकता है और आपको जो है नेक्स्ट प्रोसेस कंप्लीट किया जा सकता है। लेकिन इसके बाद रिजल्ट आने के बाद आप सभी इतना ही ध्यान रखिएगा कि आपका आपका जो डी वी है यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और सारे के सारे आपके डॉक्यूमेंट और मेडिकल की तैयारी और फिजिकल की तैयारी और साथ ही साथ ट्रेड टेस्ट की तैयारी पूरी तरीके से आप करते रहिए, बैठिए मत, क्योंकि वो C R P F tradesman कभी भी आपका जो है रिजल्ट लेने के बाद जो आपका प्रोसेस है वो बहुत ही जल्दी कंप्लीट कराने का ट्राई करेगा। तो आप सभी तैयार रहिए और कोई भी जानकारी आती है तो इसी चैनल पर प्रोवाइड करा दिया जाएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। फिलहाल आपको सारी जानकारी दे दी गई है। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में बेहतरीन जानकारी के साथ।